हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं टीए भर्ती 2024 के बारे में। तो चारों जोन्स के लिए नोटिफिकेशन अलग-अलग से जारी किए जा चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा चारों नोटिफिकेशंस के बारे में। सभी के सभी ओरिजिनल चार्ट हैं, क्योंकि यही चार्ट आपको देखने को मिलेंगे। जो एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन का एडिशन जारी होगा 10 अक्टूबर 2024 को। तो फुल जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि इस तरह की जो ऑल इंडिया वैकेंसीज होती है उनकी जानकारी रोज़ाना आप तक पहुंच सके। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की जोन वन से। तो जोन वन का ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं, जिसमें वैकेंसीज हैं infantry battalions and home and hearth battalions के लिए Territorial Army की। पहला नोटिफिकेशन है जोन वन का। जोन वन में कौन-कौन से जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज आते हैं, तो union territory of Jammu and Kashmir, Ladakh, Punjab, Haryana, Himachal Pradesh, union territory of Chandigarh, NCT Delhi, इनकी भर्ती जो होगी ये होगी जोन वन में। तो इसमें यूनिट्स जो कि मैंने आपको बता दिए हैं, all infantry H and H battalions, TA group western command की ये जो भर्ती है, इसके लिए लोकेशन कहाँ कहाँ रहेगी, जो स्टेट्स हैं आपकी UT of Ladakh, UT of Jammu and Kashmir, Pathankot district of Punjab, तो उनके लिए भर्ती होगी 10 नवंबर 2024 से 24 नवंबर 2024 तक, और ये भर्ती होगी माधोपुर पंजाब में। इसके बाद जो नेक्स्ट भर्ती होगी आपकी वो होगी आपकी 28 नवंबर 2024 से 12 दिसंबर 2024 तक। साथ ही साथ एक और चीज़ बता दूं, ये जो मैंने पहले बताया 10 नवंबर से 24 नवंबर 2024, तो एक भर्ती होगी माधोपुर पंजाब में, दूसरा उसी ड्यूरेशन में भर्ती होगी लुधियाना पंजाब में। और ये लुधियाना पंजाब में जो भर्ती होगी ये होगी पंजाब की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट हैं उन सभी के लिए, सिर्फ एस एस नगर को छोड़ के। और जो पठानकोट डिस्ट्रिक्ट हैं पंजाब की, उनके लिए ये भर्ती होगी लुधियाना पंजाब के अंदर। एक बार फिर से आपको बता दूं, तो माधोपुर पंजाब में भर्ती होगी लद्दाख, जम्मू कश्मीर और पठानकोट डिस्ट्रिक्ट की, और लुधियाना पंजाब में भर्ती होगी पठानकोट को छोड़ के और एस एस नगर को छोड़ के बाकी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट हैं पंजाब की उनकी भर्ती होगी लुधियाना पंजाब में 10 नवंबर से लेके 24 नवंबर 2024 तक। इसके बाद कालका हरियाणा में भर्ती होगी हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट जो है हरियाणा की उसकी, और एस एस नगर डिस्ट्रिक्ट जो है पंजाब की उसकी। ये होगी 28 नवंबर से लेके 12 दिसंबर 2024 तक। और इसी दौरान भर्ती होगी नई दिल्ली में भी। इस नई दिल्ली वाले लोकेशन पे भर्ती होगी एनसीटी दिल्ली के लिए, हरियाणा के लिए, सिर्फ पंचकुला डिस्ट्रिक्ट को छोड़ के। तो पंचकुला डिस्ट्रिक्ट को छोड़ के जितने भी बाकी डिस्ट्रिक्ट हैं हरियाणा की उनकी भर्ती होगी नई दिल्ली में, और दिल्ली के लिए भी भर्ती होगी नई दिल्ली में 28 नवंबर से 12 दिसंबर 2024 तक। अब वैकेंसीज़ कितनी हैं यहाँ पे, तो आप ये देख सकते हैं। Soldier GD के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं 260, बाकी आप देख पाएंगे यहाँ पे ऑल इन्फेंट्री बटालियन है, टोटल 515 वैकेंसीज हैं जिनके लिए ये भर्ती कंडक्ट होगी Soldier GD के लिए। बाकी आप देख सकते हैं Clerk के लिए, हाउस कीपर, वॉशरमैन, कुक मेस, इनके लिए अलग अलग वैकेंसीज हैं जो कि आप जिनकी जानकारी यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद एरिया वाइज शेड्यूल भी बताया गया है यहाँ पे, जैसे कि माधोपुर पंजाब में जो भर्ती होगी उसमें पूरा यहाँ पे चार्ट जो है मेंशन किया गया है। तो जब आप इसकी नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे उसमें आप देख सकते हैं इसमें आपकी डिस्ट्रिक्ट जो भर्ती है ये डिस्ट्रिक्ट बताई गई हैं, कब से कब तक कंडक्ट की जा रही हैं और कहाँ पे किस यूनिट के लिए कंडक्ट होंगी। लोकेशन रहेगी 126 infantry battalion TA, Jack rifle, Madhopur Punjab. यहाँ पे आपको रिपोर्ट करना है सुबह के दो बजे और पाँच बजे के बाद यहाँ पे एंट्री नहीं होगी। लुधियाना पंजाब के लिए भी डेट वाइज हर दिन का शेड्यूल यहाँ पे बताया गया है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट के जो बच्चे हैं वो किस दिन यहाँ पे भर्ती में पार्ट ले सकते हैं और ये भर्ती होगी पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी लुधियाना में। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शंस हैं वो है कालका हरियाणा के लिए, तो इसका भी पूरा चार्ट यहाँ पे जारी किया गया है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और दिल्ली के लिए भी चार्ट अलग से मेंशन किया गया है। उम्र आपकी अठारह से बयालीस साल के बीच में होनी चाहिए। Soldier GD के लिए आप अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो एज और क्वालिफिकेशन में अभी एक ही बार बता देता हूँ, ये जितने भी जोन्स होंगी सबके लिए एक ही एज क्राइटेरिया और एक ही क्वालिफिकेशन ज़रूरी है। तो Soldier GD के लिए आप टेंथ पास होने चाहिए, पैंतालीस प्रतिशत आपके मार्क्स हों और हर एक सब्जेक्ट में तैंतीस प्रतिशत मार्क्स हों। Soldier Clerk के लिए प्लस टू पास होने चाहिए, आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस, इन तीन में से किसी एक में साठ प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए और हर एक सब्जेक्ट में पचास प्रतिशत होने चाहिए आपके। और इसी के साथ ही साथ जो इंग्लिश आपने पढ़ी है उसमें आपके पचास प्रतिशत और अगर मैथ्स पढ़ा है, अकाउंट्स पढ़ा है या फिर बुक कीपिंग पढ़ा है ट्वेल्थ में तो उसमें आपके जो है पचास प्रतिशत ज़रूरी हैं। इसके बाद Soldier ट्रेडमैन की बात करें तो आप टेंथ पास होने चाहिए और tradesman, house keeper and mess keeper की बात करें तो आप एट्थ पास होने चाहिए। देन इसमें हाइट क्राइटेरिया भी बताया गया है, 160 सेंटीमीटर के बच्चों के लिए 157 होगा। तो आप इसकी नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसमें क्राइटेरिया पूरा देख सकते हैं। ये बच्चों को रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा जिनके पास कुछ रेलेवेंट सर्टिफिकेट्स होंगे। इसके बाद ट्रेड टेस्ट भी कंडक्ट होगा इसमें Soldier Clerk और ट्रेड्समैन के लिए। इसके बाद फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, इसमें आपकी एक माइल की रन होगी। जिनकी उम्र 18 से 30 साल है उनके लिए पाँच मिनट तीस सेकंड का समय मिलेगा। और इसके बाद अगर आप पाँच मिनट तीस सेकंड में करते हैं तो साठ नंबर मिलेंगे आपको। पाँच मिनट तीस सेकंड से लेके पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड वालों को चालीस नंबर और उससे कम वालों को जो है फेल किया जाएगा, यानी कि उससे ज़्यादा अगर आप टाइम लेते हैं पाँच मिनट छत्तालीस सेकंड से तो आपको फेल कर दिया जाएगा। देन इसमें बात की जाए साल से लेके बयालीस साल के बीच में जो कैंडिडेट होंगे, जिनका टाइम रहेगा छः मिनट पंद्रह सेकंड उनको साठ नंबर, छः मिनट पंद्रह सेकंड से छः मिनट तीस सेकंड चालीस नंबर और छः मिनट इकतीस सेकंड से ज़्यादा वालों को फेल कर दिया जाएगा। देन आपके होंगे पुलअप्स, यहाँ पे बैलेंस होगा, नाइन फीट डिच होगा। उसके बाद होगा आपका रिटन एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन लेवल जो आपका रहेगा वो आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से ही आपके यहाँ पे क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाने वाले हैं। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, जिसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देन इसके बाद बात की जाए इसमें अदर क्या चीज़ें बताई गई हैं, क्या इंस्ट्रक्शंस आपके लिए रहेंगी, तो उसमें बताया गया है आपका सर्टिफिकेट कौन से होने चाहिए, अगर बॉडी टैटू है तो इस तरह की सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। अब आते हैं दूसरे नोटिफिकेशन पे। तो ये जो आपका दूसरा नोटिफिकेशन है ये है जोन थ्री का, और इसमें किस किस की भर्ती कंडक्ट होगी, इसमें बारह, तेरह और चौदह नवंबर 2024 को भर्ती होगी सिक्किम, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की। पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह नवंबर को होगी वेस्ट बंगाल की, उन्नीस बीस को होगी कोकराझार की, इक्कीस नवंबर को होगी चिराग, बाईस नवंबर को बक्सा, तीस नवंबर मूलपुर, चौबीस नवंबर 2024 को उडालगुरी की। ये होगी भर्ती seven Assam police battalion ground Assam के अंदर, और ये आपकी लोकेशन रहेगी इस भर्ती के लिए। यहाँ पे वैकेंसीज़ का ब्यौरा भी आप देख सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज जो हैं वो बताई गई हैं। देन इसमें जो नेक्स्ट है वो भी बताया गया है कि इसकी यहाँ पे भर्ती कंडक्ट होगी। दूसरा जो लोकेशन है ये है मसीमपुर मिलिट्री स्टेशन सिलचर असम के लिए। यहाँ पे इनका पूरा टेबल जो है वो जारी किया गया है, और इसकी जो आप पीडीएफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो अभी जाइए मेरे Telegram चैनल पे, जिसके लिए Telegram पे सर्च करना है trending rojgar. वहाँ पे आपको चारों जोन्स के फुल नोटिफिकेशन पीडीएफ जो है वो मिल जाएंगे। उसको आप डाउनलोड कीजिए और ख़ुद से उसमें चेक कर सकते हैं कि क्या इसमें पूरा चार्ट रहेगा, क्या आपकी भर्ती का शेड्यूल रहेगा। तो ये जो मैं अभी चार्ट बता रहा हूँ आपको, ये है आपका ये भर्ती जोन थ्री का चार्ट, और इसमें आप देख सकते हैं पूरी लोकेशंस, पूरी चीज़ें बताई गई हैं। लोकेशंस रहेंगी आपकी वो भी इसमें बताई रही, जो बताई गई हैं पूरी इन्फॉर्मेशन, और इसमें जो आपकी जो रिक्रूटमेंट की जो वैकेंसीज़ हैं वो भी सारी चीज़ें मेंशन की गई है। ये है आपका तीसरा नोटिफिकेशन, ये है आपका जोन फोर के लिए। तो जोन फोर के लिए ये नोटिफिकेशन है जिसमें आप देख सकते हैं लोकेशंस बताई गई हैं, आपका पूरा चार्ट बताया गया है, वैकेंसीज शो की गई हैं। और चौथा नोटिफिकेशन है आपका जोन टू के लिए। नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं जोन टू का, और इसमें कौन कौन सी स्टेट्स पार्ट करेंगी, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड एंड झारखंड। और ये भर्ती होगी बिहार रेजिमेंटल सेंटर दानापुर बिहार में। इसकी भी पूरी वैकेंसीज़ का ब्यौरा और पूरा भर्ती चार्ट यहाँ पे जारी किया गया है। इसमें एक और चीज़ आपको बता दूं, जैसे मैं जोन्स बता रहा हूँ कि इस जोन की भर्ती यहाँ पे होगी, इस जोन की भर्ती यहाँ पे होगी, तो इस जोन में कौन से स्टेट्स आते हैं, तो जोन वन में आते हैं हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, Chandigarh, Jammu and Kashmir, Ladakh. Zone two में आते हैं बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड। जोन थ्री में आते हैं असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, नागालैंड, सिक्किम, वेस्ट बंगाल और Andaman and Nicobar island, Mizoram, Arunachal Pradesh. Zone four में आते हैं इसके अलावा बाकी जितने भी स्टेट्स बचे या फिर यूनियन टेरिटरीज बचे। तो इन सभी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। Thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।